जय माँ। श्री माता जी के मन सर्वोच्च ध्येय चैतन्य का विकास ही था। बाहर तैयार किए गए कोई भी आहार अपने बच्चों को खाने के देने के श्री माता जी हमेशा ही अगेंस्ट थे। वो उनको पसंद नहीं था कि बाहर तैयार हुआ कोई भी खाद्य पदार्थ अपने बच्चे खाएँ। उनको ख्याल होता था कि छोटे बच्चों को आइसक्रीम खाने की बहुत ही लालच रहती है। श्री माता जी ने बहुत सारी मुश्किलों का सामना करके विदेश से आइसक्रीम बनाने का मशीन मंगवाया। श्री माता जी ने आइसक्रीम के एक कप का 25 नया पैसा लेना चाहिए ऐसा बताया। तो सेवक बोले, इतने पैसे में तो खर्च नहीं निकल पाएगा माँ। श्री माता जी ने समझाया, जो बच्चों को गली में, शेरी में बेचने के लिए आते हैं, वो लोग 25 पैसे में देते हैं। यदि हम ज़्यादा भाव रखेंगे तो बच्चे हमारे पास से नहीं लेंगे, वो ही अच्छी तरह से न बनाया हुआ आइसक्रीम खाएँगे। भाई, हमारे मन पैसा महत्व की बात नहीं है, मेरे खुद के बच्चे मेरे लिए मूल्यवान है। आश्रम के एक यात्री भवन का चार्ज जिसके पास था, वो आके माताजी को बताने लगे, यात्रियों के भोजन के लिए जो चार्ज हम लेते हैं उसमें हम पहुँच नहीं पाते, खर्च ज़्यादा होता है और हम पैसा कम लेते हैं। एक दिन का पाँच रुपया भोजन खर्च आपको बढ़ाना है, माँ हमें मंजूरी दें। श्री माताजी ने माधुर्य से जवाब दिया, जो भोजन खर्च का पाँच रुपया आप बढ़ाना चाहते हो तो यात्रियों के रहने का खर्च पाँच रुपया कम कर दो। उस वक्त पे ऐसा था कि रहने का जो चार्ज मिलता था वो आवक या वो सब कुछ क्रेडिट श्री माता जी को अर्पण होती थी और भोजन खर्च यात्री भवन जो चला रहे थे उस व्यक्ति को दिया जाता था।
आश्रम शाला में विद्यार्थियों के रहने और खाने का जो चार्ज लिया था था वो नाम के तौर पर ही था। विद्यार्थियों के लिए कई ज़्यादा खर्च आश्रम कर रहा था। उनके चार्ज में कोई भी बढ़ोतरी करने का सूचन श्री माता जी हमेशा अपना वीटो यूज़ करके अस्वीकार करते रहते थे। श्री माता जी कहते थे, मैं शिक्षा को बेचना नहीं चाहती। यदि आप ज़्यादा चार्ज लेंगे तो यहाँ पे सिर्फ धनवान के बच्चे आएंगे, याद रखना मेरे बच्चे नहीं आएंगे। जय माँ।